Hello everyone, welcome to Utkarsh. आप सभी विद्यार्थियों का उत्कर्ष में स्वागत करता हूं। मैं पवन कुमार पारिक मेरे गणित की क्लास में। आज के इस वीडियो में विद्यार्थियों प्रश्न एक जो है, प्रश्न एक और प्रश्न तीन जो कि हमारे मसब और लसब पर आधारित है, प्रश्नावली 1.1। बिल्कुल जी हाँ, प्रश्नावली 1.1 का प्रश्न संख्या एक और प्रश्न संख्या तीन, उसकी व्याख्या आज हम देखेंगे। शेष प्रश्नों को हम अगले वीडियो, अन्य वीडियो में देखेंगे, क्योंकि शेष प्रश्न जो है दूसरा, चौथा और पांचवा वो एक अलग तरह के हैं, उनको मैं एक साथ करूंगा। आज की क्लास में हम यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से संख्याओं का मसब ज्ञात करना, हमने बेसिक इसके बारे में अच्छे से जाना, उससे संबंधित प्रश्नों को हम करेंगे। ठीक है, तो हम अब तैयार रहते हैं विद्यार्थियों के लिए प्रश्नावली 1.1 का पहला सवाल। क्या है पहला सवाल कि निम्नलिखित संख्याओं का एचसीएफ ज्ञात करने के लिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का उपयोग करिए। तो पहला सवाल है 135 और 225। ठीक है, तो पहले मैं यहां पर सिंपल स्टेप आपको बता देता हूं क्या करना है। पहले हम जो चरण करते हैं भाग विधि, वो पहले मैं कर देता हूं, उसके बाद जो है पूरा आपको स्टेप भी लिखाऊंगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, 225 के अंदर 135 का भाग देंगे। 135 का दुगुना तो ज्यादा होगा, भाग जाएगा एक बार, तो बचेगा शेषफल जीरो, पांच में से पांच गए जीरो, बारह में से तीन गए नौ, यहां एक में से एक गए जीरो। तो 135 का भाग जब मैंने एक 225 के अंदर दिया, शेष क्या आया, 90 आया। इसका मतलब ये जो भाजक हमने b बराबर 135 माना वो हमारा मसब नहीं हो सकता, क्योंकि जिस चरण में शेषफल जीरो आए वहीं उसी चरण का भाजक क्या होता है, संख्याओं का मसब। तो अगला स्टेप क्या करेंगे, अब इस 90 का भाग, ये जो शेषफल है वो अगले चरण में क्या बन जाएगा, भाजक बन जाएगा। अब 135 को हम यहां लेकर आएंगे, क्लियर है। तो इस 135 को जो है यहां लिख दो भाज्य के अंदर। पहले चरण का जो भाजक था वो दूसरे चरण में बन जाएगा भाज्य। तो नब्बे नब्बे का दुगुना 180 ज्यादा होगा, भाग जाएगा एक बार, शेषफल आएगा पांच, तेरह में से नौ गए चार। ठीक है, तो 45 आया। अब भी देखिए आप, शेषफल हमारा जीरो नहीं आया, यानी हमने भाग 90 का दिया था दूसरे चरण में, वहां पर भी हम देख रहे हैं शेषफल जीरो नहीं है, शेषफल 45 प्राप्त हुआ। अतः हमारा 90 यानी भाजक 90 वो भी क्या नहीं होगा, मसब नहीं होगा। अब अगला तीसरा चरण, तीसरे चरण में जो दूसरे चरण का शेषफल है वो बन जाएगा भाजक, और दूसरे चरण का जो भाजक था वो बन जाएगा भाज्य, यानी 90 को इसके अंदर लिख दिया। अब 45 का भाग तो 90 में पूरा पूरा जाता है दो बार, शेषफल आ गया जीरो। तो आप क्या देख रहे हो, पहला चरण, ये पहला चरण था, ये दूसरा चरण था और ये तीसरा चरण था। तीसरे चरण के अंदर हम देख रहे हैं शेषफल आर का मान जीरो आ रहा है, यानी तीसरे चरण का जो भाजक होगा वही हमारा मसफ होगा। ठीक है, तो ये मैंने आपको समझा दिया, आप बोर्ड एग्जाम में इसको भी साइड में लिख सकते हो, लेकिन जो मेन स्टेप है वो मैं अब आपको लिखवा रहा हूं, वो अच्छे से सुनना विद्यार्थियों। सबसे पहले हम बात करते हैं चरण एक या स्टेप एक की बात करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले ए बराबर 225, ठीक है, जो बड़ी संख्या है उसे भाजक मानना, भाज्य मानना है, छोटी संख्या को क्या मानना है, भाज्य। ठीक है, तो हम क्या लिखेंगे, सबसे पहले पहले चरण में चूंकि क्या लिखेंगे, 225 जो है 135 से बड़ा है, अतः क्या लिखेंगे, a बराबर 225 तथा b बराबर, b बराबर छोटी संख्या उसे भाजक मान लो, a बराबर 225 तथा b बराबर 135 में यूक्लिड विभाजन प्रमेय का से, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का से या यूक्लिड विभाजन प्रमेय का या एल्गोरिथम, एल्गोरिथम तो इस पूरे प्रक्रिया को कहते हैं एल्गोरिथम, यहां या आपको यूक्लिड विभाजन प्रमेय का ही लिखना है। ठीक है, तो यूक्लिड विभाजन प्रमेय का से इसका मतलब ए ये ले लो, बी ये ले लो, इन दोनों को ए और बी मानते हुए इसमें यूक्लिड विभाजन प्रमेय का लगाएंगे, जो कि क्या होती है, ए बराबर होती है बी क्यू प्लस आर. ठीक है, तो पहले चरण में ए हमारा 225, बी हमारा 135, तो भागफल एक आया और शेषफल क्या आया, 90 आया। तो लिखिए क्या आया, ए 225 भाजक बराबर भाज्य 135 इंटू भागफल आया एक प्लस शेषफल आया 90। और पहले चरण में are not equal to zero है, पहले चरण के अंदर शेषफल 90 आया, वो जीरो के बराबर नहीं है, तो हमने दूसरा चरण किया था जिसमें 90 हमारा बी था, ए हमारा 135 था। तो अब चरण दो लिखेंगे। चरण दो में हम क्या देख रहे हैं कि 135 बड़ा है किससे, 90 से, तो हम लिखेंगे ए बराबर 135 तथा 135 तथा बी बराबर 90 में, बी बराबर 90 में यूक्लिड विभाजन प्रमेय का से, ठीक है, यूक्लिड, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का से, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का से, तो क्या आएगा देखते हैं यूक्लिड विभाजन प्रमेय का से, तो लगाएंगे 135 भाजक बराबर भाज्य बराबर भाजक 90 इंटू भाग कितनी बार गया था, दूसरे चरण में भाग एक बार गया, शेषफल क्या आया था 45। ठीक है, तो 90 इंटू क्या आ जाएगा, भाग एक बार, शेषफल आया 45, और यहां भी आर जीरो के बराबर नहीं आया। दूसरे चरण के अंदर भी शेषफल हमारा शून्य प्राप्त नहीं हुआ, तो फिर हमने तीसरा चरण किया था, 45 का भाग 90 में दिया था। ठीक है, तो अब क्या लिखेंगे, चरण तीन लिखेंगे। स्टेप थ्री में क्या लिखेंगे स्टूडेंट, चरण तीन में लिखेंगे कि 90 जो है हमारा 45 से बड़ा है, तो हम लिखेंगे ए बराबर 90 तथा बी बराबर 45 में, बी बराबर 45 में यूक्लिड विभाजन प्रमेय का से, ए बराबर 90 तथा बी बराबर 45 में यूक्लिड विभाजन प्रमेय का से, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का से, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का से, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से। तो क्या आएगा जी? तो 90 बराबर आएगा भाज्य 90 बराबर भाजक 45 इंटू भागफल 2 प्लस शेषफल आएगा 0। तो हमने क्या देखा, हम देख रहे हैं यहां r बराबर 0 है, इस चरण में शेष यानी तीसरे चरण में हमारा शेषफल 0 है, और जिस चरण में शेषफल हमें शून्य प्राप्त हो, हम जानते हैं यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम इस प्रोसेस के अंदर जिस चरण में शेषफल 0 आए उसी चरण का भाजक जो होता है वो इन संख्याओं का मसब होगा। क्लियर है? अतः हम क्या लिखेंगे विद्यार्थियों, अतः संख्याओं, अतः क्या लिखेंगे, अतः 135 तथा 135 तथा 225 का मसब क्या होगा, महत्तम समापवर्तक जो है विद्यार्थियों क्या होगा। इस चरण में हमारा भाजक कौन था, भाजक था 45। तो इस सवाल के लिए मसब कितना होगा स्टूडेंट, इस सवाल के लिए मसब 45 होगा। क्लियर है? तो अगले प्रश्न में बढ़ते हैं, एक सौ छियानवे और अड़तीस हजार दो सौ बीस। इस बार हमारे पास संख्या है एक सौ छियानवे और अड़तीस हजार दो सौ बीस। इसमें हमें क्या निकालना है, महत्तम समापवर्तक निकालना है। तो हम क्या करेंगे, हम जानते हैं बड़ी संख्या अड़तीस हजार दो सौ बीस है, छोटी है एक सौ छियानवे। ठीक है, तो हम भाग देकर देखते हैं, पहले भाग प्रक्रिया से कर लेते हैं, उसके बाद चरण अलग से लिख देंगे। तो मैं अड़तीस हजार दो सौ बीस के अंदर एक सौ छियानवे का भाग देता हूं। ठीक है, तो एक सौ छियानवे का भाग कितनी बार जाएगा, पहले एक सौ छियानवे को दो बार गुणा करते हैं तो क्या आएगा, छह दूनी बारह, उन्नीस दूनी अड़तीस और एक उनचालीस, तीन सौ बानवे ज्यादा होगा। तो पहले तो भाग एक बार जाएगा एक सौ छियानवे बार, शेष पल आएगा बारह में से छह गए छह, सात में से नौ जाएगा नहीं तो सत्रह में से नौ जाएगा विद्यार्थियों, कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। और यहां दो में से एक गए एक, तो बनेगा क्या 186। ठीक है, 186 बना और यहां से क्या उतरेगा, दो उतरेगा, एक तो बना एक हजार आठ सौ बासठ। अब कितनी बार भाग देंगे, तो देखो एक बार पांच बार देकर देखते हैं कितना आएगा, छह पंजे तीस हासिल तीन, उन्नीस पंजे पंचानवे और तीन अंठानवे, ये तो कम आ रहा है, छह बार देकर देखते हैं, छह छंग छत्तीस हासिल लगी तीन, ठीक है, नौ छंग चौपन और तीन सत्तावन हासिल लगी पांच, ठीक है, छह कम छह और पांच ग्यारह, ग्यारह सौ छिहत्तर आ रहा है। ठीक है, तो अब ज्यादा बार करके देखते हैं, सात बार करते हैं कितना आता है, सात छंग बयालीस हासिल चार, नौ सत्ते तिरसठ और चार सड़सठ हासिल छह, सात एकम सात और छह तेरह, यहां पर भी ठीक आ रहा है। अब सात बार देखकर आठ बार देखकर देखते हैं, सात बार भी कम आ रहा है, आठ बार में कितनी बार आता है, आठ छंग अड़तालीस हासिल लगी चार, आठ नौ, नौ, नौ इंटू आठ बहत्तर, बहत्तर और चार छिहत्तर हासिल सात, आठ एकम आठ और सात पंद्रह, तो पंद्रह सौ अड़सठ बार आ रहा है। ठीक है, अब नौ बार देखकर देखते हैं कितनी बार आएगा, हर बार कम आ रहा है, नौ बार देखते हैं कितना आता है, नौ छह चौवन होगा, आएगा पांच, नौ नम इक्यासी और पांच छियासी हासिल लगी आठ, नौ एकम नौ और आठ सत्रह। तो देखिए नौ बार भी क्या आ रहा है, क्या आ रहा है विद्यार्थी, कम आ रहा है। और एक सौ छियानवे को जब दस से गुणा करेंगे तो आएगा वन नाइन सिक्स ज़ीरो। दस बार में ज्यादा आ रहा है तो कितनी बार भाग गया, भाग जाएगा नौ बार, और नौ बार में कितना आएगा वन सेवन सिक्स फोर। क्लियर है, भाग नौ बार गया विद्यार्थियों सत्रह सौ चौसठ। अब घटाइए कितना आता है, बारह में से चार जाएंगे आठ आ जाएगा, ठीक है, यहां बचेगा क्या पांच, पांच में से छह घटेगा नहीं, यहां से एक उधार जाएगा, पंद्रह में से छह जाएगा तो नौ बचेगा, और सत्रह में से सत्रह गए जीरो। ओके, और अब इस उतारते हैं जीरो को तो बनेगा नौ सौ अस्सी, और एक सौ छियानवे को जब पांच से गुणा करते हैं पूरा पूरा भाग जाता है, कितना आता है नौ सौ अस्सी, शेषफल जीरो। तो प्यारे विद्यार्थियों आपने क्या देखा, आपने देखा कि पहले ही चरण में शेषफल हमारा जीरो प्राप्त हो गया है। पहले ही चरण में आर का मान जीरो प्राप्त हुआ है। जब एक सौ छियानवे का भाग हमने अड़तीस हजार दो सौ बीस के अंदर दिया तो पहले ही चरण में भाग क्या गया, पूरा पूरा गया, शेषफल जीरो आया और भागफल कितना आया एक सौ पंचानवे आया। क्लियर है, पूरा पूरा भाग गया। यदि शेषफल जीरो नहीं आता तो फिर आगे प्रोसेस करते। तो ये तो पहले चरण में मसब कितना आ गया, एक सौ छियानवे आ गया है, क्योंकि हमने भाग किसका दिया, एक सौ छियानवे का दिया। तो इन दोनों का मसब कितना होगा एक सौ छियानवे। अब इसको लिखेंगे कैसे, बस सिंपल है, एक चरण लिखना है इसमें तो। तो चरण एक में लिखेंगे, देखिए अड़तीस हजार दो सौ बीस जो है एक सौ छियानवे से ज्यादा है, तो हम क्या लिखेंगे कि ए बराबर अड़तीस हजार दो सौ बीस तथा छोटा कौन है उसे भाजक ले लो, ए अड़तीस हजार दो सौ बीस तथा एक सौ छियानवे में यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, यूक्लिड विभाजन, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से कितना आएगा देखते हैं, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से तो कितना आएगा, तो विद्यार्थियों हम देखते हैं यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका होती है ए बराबर बी क्यू प्लस आर होती है, जहां आर क्या होता है, आर का मान, जहां आर जो है जीरो से बड़ा और बराबर लेकिन भाजक से छोटा होता है, ये होती है। ए की जगह लिखा अड़तीस हजार दो सौ बीस लिख दिया, भाजक की जगह एक सौ छियानवे, भाग कितनी बार गया एक सौ पंचानवे बार और शेषफल आ गया जीरो। तो भाजक कौन है, यहां हम क्या लिखेंगे, यहां शेषफल आर बराबर जीरो है, अतः जिस चरण में शेषफल जीरो हो उसका जो भाजक होता है वही क्या होता है, मसप होता है। अतः हम क्या लिखेंगे एक सौ छियानवे, एक सौ छियानवे और अड़तीस हजार दो सौ बीस का मसप कितना होगा, एचसीएफ कितना होगा, एक सौ छियानवे होगा। क्लियर है, गलती से आप एक सौ पंचानवे मत लिख देना, जो भाजक होता है वो ही क्या होता है, मेरा मसप होता है।
अगला प्रश्न है आठ सौ सड़सठ और दो सौ पचपन। तो यहाँ भी हम पहले भाग प्रक्रिया को कर लेते हैं, ठीक है। भाग प्रक्रिया यहाँ से स्टार्ट करता हूं। बड़ी संख्या आठ सौ सड़सठ में दो सौ पचपन का भाग देना प्रारंभ करता हूं। क्लियर है? तो स्टूडेंट सबसे पहले भाग कितनी बार जाएगा, देखिए दो सौ पचपन इंटू दो करते हैं तो क्या आएगा, पचपन दूनी एक सौ दस, इधर एक जाएगा दो दूनी चार और एक पांच, कम हो रहा है, तीन बार दे, तीन चार बार करके देखते हैं, ठीक है। पांच चौक बीस, पांच चौक बीस और दो बाईस, दो इधर जाएगा चार दूनी आठ और दो दस, तो चार बार ज्यादा हो रहा है, तो तीन बार देखकर देखते हैं, ठीक है। पांच तिया पंद्रह हासिल एक, पच्चीस तिया पचहत्तर एक छिहत्तर, तो तीन बार जा रहा है भाग, कितनी बार, तीन बार, सात सौ पैंसठ आया, शेष कितना आएगा, सात में से पांच गए दो, छह में से छह गए जीरो, आठ में से सात गए एक। तो हम क्या देख रहे हैं, जब पहले चरण में दो सौ पचपन का भाग आठ सौ सड़सठ में दिया तो भाग पूरा पूरा नहीं गया, शेष हमें कितना मिला, एक सौ दस या एक सौ दो मिला। इसका मतलब ये पहले चरण का जो भाजक है वो हमारा मसब नहीं होगा। तो अब हम क्या करेंगे विद्यार्थियों, अब हम इसको मिटा देते हैं। अब हम क्या करेंगे, इस एक सौ दो को जो पहले चरण के अंदर जो हमारे शेष फल मिला उसे दूसरे चरण में भाजक, और पहले चरण का जो भाजक है जिसका हमने भाग दिया वो भाज्य बन जाएगा। अब एक सौ दो का भाग दो दो सौ पचपन में, तो देखो तीन बार कितना होगा, एक सौ दो को तीन से गुणा करो, तीन दूनी छह, तीन एकम तीन, ज्यादा हो रहा है तो दो बार दो, एक सौ दो को दो से गुणा करो, दो दूनी चार, शेष दो एकम दो, तो दो बार जाएगा तो कितना बनेगा, दो सौ चार बनेगा। घटाएंगे, पांच में से चार गए एक, पच्चीस में से बीस गए पांच, इक्यावन शेष फल आया। तो हमने देखा कि एक सौ दो का भाग दो सौ पचपन में दिया तब भी पूरी पूरी बार नहीं गया, हमारे को शेष फल क्या मिला, इक्यावन मिला। इसका मतलब ये जो भाजक था दूसरे चरण में वो भी हमारा मसप नहीं है। अब करेंगे तीसरा चरण। तीसरे चरण में शेष फल इक्यावन का भाग हमें किस में देंगे, इस एक सौ दो में देंगे। और आपको सीधा सीधा पता इक्यावन का डबल दो एकम दो, पांच दूनी दस, कितनी बार जाएगा, दो बार, एक सौ दो होगा, शेष फल आएगा जीरो। ओके, शेष फल हमारा यहां पर क्या आएगा, जीरो आ गया, शेष फल शून्य प्राप्त हुआ। अतः इस, इस स्टेप का, तीसरे स्टेप का ये जो भाजक है वही सवाल का मसप होगा। तो ये तीन चरण का प्रोसेस है, इसे जल्दी जल्दी लिख लेते हैं। चरण एक लिखते हैं। चरण एक में क्या लिखेंगे विद्यार्थी, सीधा लिखते हैं ए बराबर आठ सौ सड़सठ, फास्ट लिख देते हैं, या आपको मुझे पता है, समझ में आ गया होगा। ए बराबर आठ सौ अड़सठ और बी बराबर दो सौ पचपन में, बी बराबर दो सौ पचपन में यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, ए बराबर दो सौ पचपन में यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से। तो क्या होगा, a बराबर बी क्यू प्लस आर होती है यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका, तो आठ सौ सड़सठ बराबर भाजक है 255, पहले चरण का भागफल तीन और शेषफल 102, तो तीन प्लस एक सौ दो। फिर वही स्टेप लिखना है, क्या लिखना है कि are not equal to zero, तो अब लगाना है चरण दो। चरण दो में हमें क्या लेना है, हमें भाजक, भाजक 102 और भाज्य लेना है 255। तो क्या करेंगे, a बराबर 255 और a बराबर 255 और b बराबर b बराबर 102 में यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से क्या बनेगा, a बराबर बी क्यू प्लस आर होता है, तो भाज्य 255, भाज्य बराबर 255, भाजक कितना है 102 इंटू भाग कितनी बार गया, दो बार, शेषफल इक्यावन, दो प्लस इक्यावन आ गया। ओके, तो यहां भी are not शेषफल जीरो के बराबर नहीं है, तो अब हम करेंगे चरण तीन। चरण तीन में क्या करेंगे, चरण तीन में हम लिखेंगे a बराबर भाज्य क्या है 102 और भाजक क्या है इक्यावन, ठीक है। तो a बराबर 102 और b बराबर 55 में, b बराबर इक्यावन में यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, ठीक है, तो क्या आएगा 102, भाज्य 102 बराबर भाजक इक्यावन इंटू भागफल दो शेषफल जीरो, ठीक है। और तीसरे चरण में हमने देखा भी है, तीसरे चरण में क्या देखा विद्यार्थियों, हमने देखा है यहां शेषफल आर बराबर जीरो प्राप्त हुआ, अतः अतः हम क्या लिखेंगे, जो हमारी संख्याएं थी आठ सौ सड़सठ और 255, अतः आठ सौ सड़सठ और 255 का एचसीएफ, जिसे हम मसप भी कहते हैं, एचसीएफ या जिसे मसप भी कहते हैं, मसप कितना होगा, मसप होगा विद्यार्थियों इक्यावन, क्योंकि इस तीसरे चरण का जो भाजक है उस स्थिति में शेषफल जीरो आया तो मसप क्या होगा स्टूडेंट, इक्यावन होगा। ओके, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है किसी परेड में, अच्छा प्रश्न है ध्यान से सुनना, किसी परेड में 616 सदस्यों वाली एक सेना या आर्मी जिसे हम कहते हैं, किसी परेड में 616 सदस्यों वाली एक सेना या आर्मी की टुकड़ी को 32 सदस्यों वाले एक आर्मी बैंड के पीछे मार्च करना यानी परेड करनी, उनके पीछे पीछे चलना है, और दोनों समूहों को समान संख्या वाले स्तंभों में मार्च करना। स्तंभ यानी किसे कहते हैं, कॉलम कहते हैं। स्तंभों में मार्च करना है, उन स्तंभों की अधिकतम संख्या क्या है जिसमें वे मार्च कर सकते हैं। कहने का मतलब विद्यार्थियों यह है कि एक तो आर्मी का बैंड है, आर्मी बैंड यानी जो बैंड बजाते हैं आर्मी में, बैंड जो बजाते हैं उसे कहते हैं, वो भी आर्मी के ही सदस्य, लेकिन वो बैंड बजाने का काम करते हैं, उनके पास इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, उन इंस्ट्रूमेंट्स की मदद से वो क्या करते हैं, बैंड बजाते हैं। आर्मी बैंड में कितने सदस्य प्यारे विद्यार्थियों? आर मान लीजिए सब सदस्य हैं, इसमें बत्तीस सदस्य, ठीक है, मैंने ऐसे बनाए, ये है हमारा आर्मी बैंड, ठीक है। ये तो प्यारे विद्यार्थियों ये हमारा क्या है, आर्मी बैंड है, ये हमारा आर्मी बैंड है जिसमें कितने सदस्य है, बत्तीस सदस्य है। अब इनको हमें व्यवस्थित करना है, ये तो एक झुंड में खड़े हमें इनको व्यवस्थित करना है। उसके अलावा एक और सेना, सेना में और भी सदस्य है, वो कितने हैं, छह सौ सोलह। कुल जो है आर्मी की जो टुकड़ी है उसमें और कितने सदस्य, 616 सदस्य और है। ये बैंड में कम है। उसके अलावा आर्मी की जो सेना की टुकड़ी है विद्यार्थियों, सेना की टुकड़ी उसमें कितने सदस्य है, 616 सदस्य है। सेना की टुकड़ी में हमारे 616 सदस्य और है। ये तो बैंड वाले और ये सेना की टुकड़ी। अब इन सबको व्यवस्थित करना है, कोई मान लीजिए परेड निकलनी है तो हमें इनको समूह में जमाना है, समूह मतलब कॉलम में जमाना, इस तरह, ठीक है, इस तरह जमाना। मान लीजिए, मान लीजिए चार का समूह है तो यहां से सब स्टार्ट हो गए, सारे ये आने लग गए, ये आर्मी बैंड वाले लग गए, देखो एक दो तीन चार, तो ये इस तरह स्तंभ बनाने हमें। पहले स्तंभ, ये देखो मैंने कुल कितने स्तंभ बनाए, चार स्तंभ बनाए, एक दो तीन चार, ठीक है। तो इसके पहले चार लग गए, अगले चार, ऐसे करके इसमें बत्तीस है तो इसकी आठ लाइन लग गई, इसकी आठ लाइन लग गई, फिर छह सौ सोलह वाले भी ऐसे खड़े रहेंगे, यानी चार समूह के अंदर सारे आ गए। लेकिन हमें क्या बोला है, हमें प्रश्न में बोला है कि ये जो दोनों समूहों को, ये, ये आर्मी बैंड वाला समूह, एक ये सेना की टुकड़ी वाला समूह, इनको हमें समान संख्या वाले स्तंभ में मार्च करना है। इसका मतलब जितने इनको, इनको मैं व्यवस्थित करूंगा, जितने कॉलम बनेंगे उतने कॉलमों में इनको व्यवस्थित करना है। यदि इनको आपने चार कॉलम में कर दिया, एक दो तीन, ऐसे आपने ऐसे चार कॉलम में, यानी एक दो तीन चार, तो यहां चार आठ मतलब सोलह बन, आठ बन गए, चार यहां पे, चार यहां पे, चार यहां पे, चार यहां पे, यानी चार अट्ठे बत्तीस, ठीक है। तो आठ पंक्तियां बनेगी और चार कॉलम बनेंगे, ओके। उसके बाद इनको भी विद्यार्थियों ऐसे ही करना है आपको, यानी चार कॉलमों में इनको भी सेट करना है और 616 में चार का भाग दो तो इतनी पंक्तियां आती रहेगी, हमें ऐसे व्यवस्थित करना है। लेकिन आप दिमाग लगाओ, यदि छह, अब हम जैसे इन बत्तीस व्यक्तियों को हम चार कॉलम के अंदर खड़ा कर रहे हैं तो आठ पंक्तियां बन रही है, और इनको करेंगे तो और ज्यादा पंक्तियां बनेगी। तो हमें यह प्रश्न में बोला है कि इन दोनों समूहों को समान संख्या वाले, दोनों के लिए कॉलम सेम होने चाहिए, स्तंभ सेम होने चाहिए, ठीक है। और इन स्तंभों की अधिकतम संख्या क्या हो सकती है? मैंने अभी मर्जी से चार कॉलम लिए, जरूर थोड़ी छह के अंदर खड़ा हो, लेकिन छह के अंदर तो बत्तीस का, बत्तीस में जो है छह का भाग तो जाएगा नहीं। तो विद्यार्थी क्या करेंगे, हम छह के छह का कॉलम बनाए, आठ का बनाए, जैसे आठ आठ का भाग जाता है बत्तीस में, सोलह का भी बना सकते हैं, सोलह कॉलम, तो दो लाइनों के अंदर ये सारे आ जाएंगे। तो हमें अधिकतम संख्या उन स्तंभों की क्या होगी जिसमें ये दोनों मार्च कर सकते हैं लेकिन उनके लिए स्तंभों की संख्या सेम हो। तो बस इस प्रश्न के अंदर याद रखना है आपको ये शब्द पकड़ना है अधिकतम। तो जब भी सवाल में अधिकतम शब्द आए इसका मतलब याद निकालना है, मसप निकालना आपको। क्लियर है? जब भी सवाल में अधिकतम या ज्यादा से ज्यादा दो शब्द आए, अधिकतम या ज्यादा से ज्यादा, ये सवाल का मेन कोडवर्ड है, ज्यादा से ज्यादा, तो आपको क्या निकालना है स्टूडेंट, मसप निकालना है। क्या निकालना है आपको? मसप निकालना है। ओके जी, याद रखना। और जब भी न्यूनतम आए यानी कम से कम आए तब क्या निकालना, लसप निकालना। ओके, आ रही बात समझ में? और मैंने बताया था आपको, जब मैंने लसप और मसप पढ़ाया था तो मसप में मैंने बताया था वह बड़ी से बड़ी संख्या, वह बड़ी से बड़ी संख्या जो दी गई संख्याओं को विभाजित करे उसे मसप कहते हैं। याद है आपको, पता होगा। ठीक है, तो अब हमें क्या बोला है प्रश्न में, हमें अधिकतम स्तंभों की संख्या निकालनी है, वो क्या होगी अधिकतम, यहां पे मैं लिख देता हूं, अधिकतम स्तंभों की जो संख्या है, अधिकतम स्तंभों की संख्या किसके बराबर होगी, वो बराबर होगी विद्यार्थियों किसके बराबर होगी, इन संख्याओं के, कौन से, एक तो 32 और एक 616, ठीक है, 32 व 616 के मसब के बराबर होगी। ठीक है, 616 का जो मसब होगा, एचसीएफ होगा, उसके बराबर होगी। अब ये जो प्रश्न है, ये प्रश्न प्रश्नावली 1.1 का है, तो इनका जो मसब है अभाज्य गुणनखंड से नहीं करना, आपको यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से करना है। तो हम मैं यहां पर पहले भाग प्रक्रिया अपना देता हूं। ठीक है, तो 616 के अंदर पहले मैं 32 का भाग देता हूं, कितनी बार जाएगा, 32 दूनी तो होता है चौसठ, ज्यादा होगा एक बार जाएगा, तो ये बनेगा आपके, घटाओगे 11 में से आपके दो गए तो 9 बच गए, 5 में से 3 गए तो बच गए 2, 6 बच गए, दो सौ छियानवे बच गए। अब 32 का भाग दो सौ छियानवे में दीजिए, ठीक है, 32 का भाग देंगे 8 बार कितना जाता है, आठ दूनी सोलह, आठ या चौबीस और एक पच्चीस, दो सौ छप्पन आता है। ठीक है, और 9 बार करते हैं तो क्या आता है, नौ दूनी अट्ठारह, नौ तिया सत्ताईस और एक अट्ठाईस, दो सौ अट्ठासी, दस बार ज्यादा होता है तो 9 बार देंगे दो सौ अट्ठासी आएगा। शेष कितना आएगा, छियानवे में से अट्ठासी घटाते हैं तो आठ आएगा। क्लियर है, शेष आठ आया। अब बत्तीस का भाग जो है आठ में जाएगा नहीं प्यारे बच्चों, बत्तीस का भाग आठ में नहीं जाएगा, बत्तीस का भाग छह सौ सोलह में उन्नीस बार गया, शेष बच रहा है आठ। ठीक है, तो इसका मतलब बत्तीस और छह सौ सोलह का जो मसप है वो बत्तीस तो नहीं हो सकता क्योंकि शेषफल जीरो नहीं आया। तो अगले चरण में आठ जो है शेषफल भाजक बन जाएगा, आठ का भाग बत्तीस में दे दो, चार बार पूरा पूरा जाएगा, शेषफल जीरो आया, इसका मतलब ये आठ ही मेरा क्या है, मसप है। और मसप ही क्या था, अधिकतम स्तंभों की संख्या, यानी आठ स्तंभ बन सकते हैं, आठ स्तंभ इनके भी बनेंगे, आठ स्तंभ इनके भी बनेंगे, उसमें आठ स्तंभों में इन दोनों के सदस्य आएंगे। आठ से ज्यादा स्तंभ आप नहीं बना सकते हो, आठ से आप कम बना सकते हो, चार स्तंभ बना सकते हो, दो स्तंभ बनाओगे, लेकिन जब दो कॉलम बनाओगे तो आप सोचो पंक्तियां कितनी सारी बनेगी, तो ज्यादा से ज्यादा ही बनाओगे ना, ताकि सदस्य सारे आराम से खड़े रहे, ज्यादा स्पेस नहीं घेरे, ज्यादा स्थान नहीं घेरे, लेकिन आठ से ज्यादा नहीं बना सकते। क्लियर है? आठ जो है सही जवाब होगा। अब इसके चरण हम कैसे लिखेंगे, मैं यहां लिख देता हूं चरण एक। चरण एक में क्या लिखेंगे कि ए बराबर 616 व बी बराबर बत्तीस में यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, ठीक है। तो क्या होगा, भाज्य ए बराबर क्या होता है, बी क्यू प्लस आर होता है। ओके, तो भाज्य हमारा क्या है 616, भाजक है 32 इंटू भागफल 19 प्लस शेषफल आया था कितना, 8 आया था, ठीक है, बत्तीस इंटू उन्नीस प्लस आठ, और हमारा आर यहां जीरो के बराबर नहीं था, शेषफल जीरो नहीं था, तो हमने दूसरा चरण किया, चरण दो। चरण दो में क्या लिखेंगे प्यारे विद्यार्थियों, हमने a बराबर a बराबर बत्तीस तथा b बराबर b बराबर आठ में यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, आपको पूरा नाम लिखना है, मैंने पहले स्टेप में हमेशा पूरा नाम लिखना और सूत्र भी लगाना है, बाकी वाले में आप शॉर्ट में लिख सकते हो यूक्लिड विभाजन प्रमेय का, ठीक है। तो हम यहां पर लगाएंगे तो क्या बनेगा, भाज्य बत्तीस, भाजक था आठ इंटू भागफल चार प्लस शेषफल जीरो बना, और हम यहां देख रहे हैं यहां आर बराबर हमारा जीरो आया, यानी शेषफल यहां पर जीरो आ गया है। अतः हम क्या लिख सकते हैं, अतः यहां पर मैं लिख देता हूं, अतः बत्तीस व दो सौ सोलह का मसब कितना आया है, दो सौ सोलह का एचसीएफ आ चुका है हमारा आठ। और हम ये भी लिख सकते हैं कि अतः स्तंभों की अधिकतम संख्या, ठीक है, अतः स्तंभों की अधिकतम संख्या कितनी होगी, अतः स्तंभों की अधिकतम संख्या, स्तंभों की अधिकतम संख्या कितनी होगी, अधिकतम संख्या आठ होगी। यानी आठ स्तंभ में जो है ये सारे जो है खड़े हो सकते हैं और आराम से खड़े होंगे, आठ के अंदर खड़े होने में इनमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। एक बार आप इसे देखिए, ठीक है, तो स्टूडेंट्स को समझ में आ गया होगा, निश्चित है, बिल्कुल आसान प्रश्न है। आठ के अंदर किस तरह खड़े होंगे मैं एक बार डायग्राम बना के बता देता हूं ताकि आपको इजीली समझ में आ जाए। मान लीजिए पहला स्तंभ है, ये दूसरा स्तंभ, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा, ये छठा, ये सातवां, ये आठवां। क्लियर है? तो इस तरह से पहले तो बैंड वाले खड़े हो जाएंगे सारे ऐसे, ठीक है, ऐसे खड़े हो गए, तो आठ यहां आ गए, ऐसे करके इनकी तो कितनी चार पंक्तियां बन जाएगी। क्लियर है? तो इनकी तो कितनी दो पंक्तियां और बनेगी, तो चार पंक्तियां तो इनकी बन जाएगी। ओके, चार पंक्तियां बन गई।
ये तो हो गए कौन से, बैंड वाले हो गए, बैंड जो है बैंड आर्मी, ओके। और बाकी जो सेना की टुकड़ी है वो भी इसी के अनुसार खड़े होंगे। सेना की टुकड़ियों की पंक्तियां कितनी बनेगी वो भी जो है आपके सेना की टुकड़ी को मैं ऐसे त्रिभुज से बता देता हूं, तीन चार पांच छह सात आठ, ठीक है, ऐसे वो भी खड़े रहते रहेंगे। पर वो कुल कितने हैं, छह सौ सोलह है, तो कुल पंक्तियां कितनी बनेगी इसी तरह आगे बनती रहेगी। तो छह सौ सोलह के अंदर चार का भाग दो, पूरा पूरा जाएगा, पंद्रह चौके साठ हो जाएगा, ठीक है, शेष बचेगा एक, छह बचेगा, चार का भाग जाएगा चार में सोलह बार जीरो बार, ठीक है। तो ये आपके हो गए पंद्रह चौक साठ, एक चार, एक सौ चौपन। तो ये कितनी पंक्तियां लेंगे, एक सौ चौपन पंक्तियां लेंगे, यानी एक सौ चौपन पंक्तियां हैं, एक सौ चौपन पंक्तियों में ये खड़े रहेंगे। कौन, सेना की टुकड़ी वाले। इस तरह ये आपको करना है, आठ से ज्यादा नहीं ले सकते, आठ से कम चार में भी बन सकता, लेकिन ये पंक्तियां बहुत ज्यादा हो जाती। ओके, अब एक आपका अन्य भी सवाल कर लेते हैं, उदाहरण का सवाल है, ठीक है, समय रहते हैं इसलिए एक थोड़ा समय किताब का उदाहरण है वो कर लेते हैं। प्रश्न हमारे सारे हो गए एक पॉइंट एक के, शेष प्रश्नों को मैं आगे कराऊंगा, लेकिन इसको हम यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से करते हैं, ठीक है। तो सब प्रश्न हमारा क्या है कि चार हजार बावन और बारह हजार पांच सौ छिहत्तर, इनको हमें करना है। चार हजार बावन और बारह हजार पांच सौ छिहत्तर को यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से इनका मसब ज्ञात करना है, ठीक है। तो कैसे करेंगे, पहले हम भाग देंगे बारह हजार पांच सौ छिहत्तर में चार हजार बावन का भाग देंगे, तो कितनी बार जाएगा विद्यार्थी, आप जानते हो बारह हजार पांच सौ छिहत्तर में चार हजार बावन का भाग, तो देखो पहले चार बार देखकर देखते हैं कितनी बार जाएगा। चार दूनी आठ, पांच चौक बीस, चार चौक सोलह, तो चार बार तो ज्यादा हो रहा है, सोलह हजार। ये अन्य सवाल करवा रहा हूं, ऐसे समय रहते हैं शेष है, इसलिए जो इस प्रश्नावली के शेष प्रश्न है वो एक ही तरह के हैं, दूसरा चौथा और पांचवा वो मैं अगले वीडियो में बताऊंगा। ये मैं मसब ज्ञात कर रहा हूं, किताब का उदाहरण है, ठीक है। तो चार बार ज्यादा हो रहा है, तीन बार देखकर देखते हैं कितनी बार जाता है, तीन दूनी छह, पांच तिया पंद्रह, चार तिया बारह, तो तीन बार कम है, भाग तीन बार गया, बारह एक सौ छप्पन आया। शेष कितना आएगा, जीरो, सात में से पांच गए दो, पांच में से एक गए चार, बारह में से बारह गए जीरो। यानी हमने क्या देखा, पहले स्टेप में चार हजार बावन का भाग गया तीन बार, शेष पल आए चार सौ बीस, ठीक है। तो इसका मतलब ये मसब नहीं होगा। अब चार सौ बीस का भाग देंगे चार हजार बावन में, कितनी बार जाएगा देखो, एक बार तो ज्यादा हो रहा है और 420 इंटू दस करेंगे तो बहुत ज्यादा आएगा, एक बार जाएगा नहीं तो कितनी बार देंगे, आठ बार, कितनी बार होता है देखते हैं। एक बीस इंटू आठ, एक सौ साठ, साठ, एक इधर आठ चौक बत्तीस और एक तैतीस, तो आठ बार तो कम, एक बार नौ बार देखते हैं।
तो ये हो जाएंगे 180, एक इधर जाएगा नौ चौक छत्तीस और एक सैंतीस, तो नौ बार कम है क्योंकि दस बार करेंगे बयालीस तो, तो ज्यादा हो जाएंगे, तो भाग जाएगा नौ बार बनेगा सैंतीस अस्सी। क्लियर है? शेष बचेगा दो, पंद्रह में से आठ गए सात, यहां बचेंगे उनचालीस में से सैंतीस गए दो बने, क्या बने हमारे दो सौ बहत्तर बना। अभी भी देखिए आप शेषफल जीरो नहीं है, इसका मतलब ये जो चरण था इसका जो विभाजक है ये भी मसप नहीं होगा। अब दो सौ बहत्तर में दो सौ बहत्तर का भाग चार सौ बीस में देंगे। बड़ी संग, बड़ी संख्याओं का सवाल था, विद्यार्थी घबरा जाते हैं इसलिए मैं करवा रहा हूं, ठीक है। तो दो सौ बहत्तर का भाग देंगे तो दो बार कितनी बार होगा देखते हैं, दो दूनी चार, सत्ताईस दूनी चौवन, तो दो बार तो ज्यादा हो रहा है, एक बार ही देंगे दो सौ बहत्तर का भाग, दस में से दो गए आठ, यहां बचेगा ग्यारह में से सात गए चार, तीन में से दो गए एक, एक सौ अड़तालीस आएगा, वन फोर्टी एट। ओके, अब एक सौ अड़तालीस भी शेषफल जीरो के बराबर नहीं, इसका मतलब ये भी मसप नहीं होगा। एक सौ अड़तालीस का भाग दो सौ बहत्तर में देंगे, कितनी बार जाएगा देख देखते हैं, अड़तालीस दूनी छियानवे, दो एकम दो, तो दो बार तो ज्यादा जा रहा है, एक बार देंगे, एक बार देंगे तो क्या आएगा, बारह में से आठ गए चार, छह में से चार गए दो, दो में से एक गया एक, एक सौ चौबीस आया, ठीक है। अब देखिए अभी भी शेषफल जीरो नहीं आया तो एक सौ अड़तालीस का भाग और दो एक बार जाएगा, ठीक है, शेष आएगा आठ में से चार गए चार, बारह में से चार गए दो, क्या आ गया हमारा चौबीस आ गया, ठीक है। अब चौबीस के अंदर एक सौ चौबीस का भाग देंगे तो कितना आएगा, चौबीस पंजे एक सौ बीस होता है, यानी पांच बार जाएगा, शेष कितना आएगा, चार आएगा। अभी भी भाग नहीं जा रहा है विद्यार्थी, यानी शेषफल जीरो नहीं आ रहा, ये भी मसप नहीं है, ये भी मसप नहीं है, ये भी मसप नहीं, चलता जा रहा है। तो अब चार का भाग जो है चौबीस में देंगे, छह बार जाएगा, शेषफल आएगा जीरो। तो अंत में हमें शेषफल जीरो मिला इस चरण के अंदर, यानी यही हमारा क्या होगा, मसप होगा। ये सवाल क्या इंपॉर्टेंट था परीक्षा की दृष्टि से, स्टेप्स मुझे पता आपको आते हैं, लेकिन मैंने आपको पूरा बता दिया है, स्टेप्स में फटाफट लिख देता हूं। सबसे मुझे पता है स्टेप्स हमारे स्टूडेंट लिख देंगे, मेन चरण लंबे हैं तो इसलिए आपको कंफ्यूज नहीं होना है, घबराना नहीं है, आराम से आप इसको समझना है। और विद्यार्थियों आज आपको मैंने जो है प्रश्नावली एक पॉइंट एक के दो प्रश्न करवाए हैं मसब पर आधारित, और एक उदाहरण भी कराया जो लंबा चौड़ा था, विद्यार्थियों के लिए महत्वपूर्ण है इसलिए करवाया। उसके अलावा विद्यार्थी जो भी हम आपको बेसिक पढ़ा रहे हैं बहुत अच्छे से पढ़ो, मजबूती से पढ़ो। दसवीं बोर्ड है विद्यार्थियों, दसवीं बोर्ड को आपको सीरियस लेना है। एक एक किताब का उदाहरण भी आपको करवाया जाएगा, प्रश्नावली करवाई जाई जा रही है, आप भी खुद मिलाइए, क्योंकि विद्यार्थी जितना आप पढ़ोगे आपके काम आएगा। आ रही बात ने, आप पढ़ोगे उतना आपके काम आएगा, हम करवाएंगे तो हमारे काम आएगा, ठीक है स्टूडेंट। तो मुझे उम्मीद है हमारे विद्यार्थियों को ये समझ में आ गया होगा, नो डाउट विद्यार्थियों को कोई कमी नहीं रही होगी, हर तरीके से आपको समझा दिया। तो आज के लिए इतना ही, स्वस्थ रहे, मस्त रहे।